दोस्तों वैश्णवी और्गेनिक डेरी फर्म में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे पसुओं में क्रीमी के बारे में जानकारी ये फेफडे स्वसन नली और आखादी में भी पाये जाते हैं या हो सकते हैं क्रीमी पाचन तंत्र के अंदर रहकर उसके उतक द्रब या खून को चूसते हैं क्रीमी तीन परकार के होते हैं फिता क्रीमी गोल क्रीमी क्लूकस क्रीमी संक्रमन के लच्छन है दूध उत्पादन में कमी परजनन छमता में कमी अधिक दुर्गंद युक्त दस्तिया गोवर निचले जबडे में पानी भर जाना और बैस्ता में देरी रोक थाम मतलब क्रीमी नासक दवाई आयू एक बजन के अनुसार दस से पंद्रह दिन में प्रथम तीका करन या क्रीमी नासक दवा का इस्तमाल करना चाहिए चो से चो महिने तक हर महिने क्रीमी नासक दवाई का इस्तमाल करना चाहिए चो महिने से बड़े पसू में साल में दो वार बारिश से पहले और बारिश के बाद और तीन वार क्रीमी नासक दवाई का इस्तमाल करना चाहिए क्रीमी का लच्छन कभी-कभी खुनी दस्त हो सकता है दूद उत्पादन में कमी हो सकता है क्रीमी का काम है जो भी आप खाना दो जो न्यूट्रिसियन जानवर को मिलता है वो सारा न्यूट्रिसियन क्रीमी ले लेता है हमको लगता है मेरा जानवर हेल्दी है स्वस्थ है खाना खा रहा है लेकिन जो पोसक खाने में है मिलना चाहिए वो सारा पोसक क्रीमी खा जाता है तो आप एक्सपर्ट नहीं कर सकते हैं कि मेरा जानवर एक खाने के बाद इतना दूद देगा मुद्पादन छमता में कमी होती चली जाएगी कभी कभी गाय के निचले जबडे में पानी भर जाता है ये भी क्रीमी के लच्छन है पतले दस्त हो सकते हैं वो भी क्रीमी के लच्छन है कभी कभी गायों के पास जाने के बाद पीठ पर हात घुमाने पर अगर थोड़ा बाल आता है तो ठीक है ज्यादा बाल आता है तो समझ लिजिए कि क्रीमी है पसु को इसको इलाज करें इसका मतलब इलाज हमको करना है क्रीमी में क्या होता है एक ही परकार के दवाई बहुत सारे दवाई बाजार में मिलता है बहुत सारे दवाई मिलता है क्रीमी के मारने के लिए लेकिन एक ही परकार का दवाई देने से क्रीमी पेट में मरता नहीं है राजा की तरह जिंदा रहता है यह दवाई रोज खाता है मेरा क्या होना है क्रीमी सामना करने के लिए सच्छम हो जाता है फिर कोई भी दवाई दो क्रीमी नहीं मरेगा हर साल और देड़ साल में क्रीमी नासक दवा चेंज करनी है तब ही ये दवाई क्रीमी से लड़ने के लिए सच्छम नहीं हो पाएंगे नई दवाई है तो काम करने वाली है तो एक प्रकार प्रगरती सील किसान क्या कर सकते हैं केलेंडर में लिख कर रखें कि 6 महीने पहले मैंने ये दवाई दी थी फिर अगले 3 महीने में हमें कौन सी और दवाई देनी है इस से क्रीमी से लड़ने का च्छमता और हम उसे उस पर असर जादा कर सकते हैं और जड़ से खत्म कर सकते हैं क्रीमी के खिलाफे सिड्यूल याद रखना है और हर साल डेड़ साल में दवाई का कंपनी नाम चेंज करना है और जानवरों को देना है दोस्तों ध्यान रखिए कि अगर क्रीमी को जड़ से खत्म करना है तो इसमें नीम जो नीम है वो बहुत ही कारगर है आप नीम के पत्ता सुबह साम दो मुठी गाय को खिलाएं एक महीना तक तो जो इक्स्टरनल पारासाइट्स है और इंटरनल पारासाइट्स है दोनों अंदर और बाहर में जो भी क्रीमी होते हैं गायों और भैस के पेट के अंदर वो सारे क्रीमी खत्म हो जाएंगे मर जाएंगे इसलिए पसुओ को नीम के पत्ता अवस्य खिलाएं थैंकि धन् झाल झाल